Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे वेदांता लिमिटेड की एनालिसिस करेंगे और इसमें देखेंगे ये शेयर कितना नीचे गिरेगा, यू टर्न किस लेवल से ये ले सकता है और कब हम लोग को पोजीशन बनाना चाहिए। तो इस शेयर को अगर हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे अभी देख रहे हैं, अगर देखेंगे तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा एक गिरावट होने के बाद ये शेयर लगभग लगभग 220 के आसपास से, ठीक है, ये 340 के लेवल को जाके इसने टच किया है। तो ये जो यहाँ पे जो ये गिरावट हुई थी इसका अप्रॉक्स अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो 50% के आसपास गया एंड उसके बाद एक फिर से हम लोग को एक साफ सेलिंग देखने को मिल रहा है। जब ये सेलिंग हो रही है तो हम लोग को ये पता चल रहा है पिछले 3-4 वीक से यहाँ पे सेलिंग हो रही है और इस सेलिंग के पहले सिर्फ यहाँ पे 1-2 वीक यहाँ पे ये रुका है, उसके बाद बहुत ही स्ट्रॉन्ग सेलिंग हो चुकी है। ऑलरेडी बहुत ही स्ट्रॉन्ग सेलिंग हो चुकी है और ये अगर लेवल देखेंगे लगभग लगभग ये 260 के आसपास वाला लेवल है, ठीक है। 260 के आसपास वाले लेवल के आपको एक चीज़ यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि जब यहाँ से ये ऊपर गया है तो यहाँ पे आने के बाद ये लगभग लगभग 1-2 महीने यहाँ पे साइडवेज गया था, राइट, क्योंकि ये वाला जो लेवल था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल था पीछे के हिसाब से, इसको इसने ब्रेक करने में बहुत टाइम लगाया, लेकिन ये जब ब्रेक करके ऊपर की ओर निकला तो यहाँ पे देखेंगे बहुत बड़े-बड़े कैंडल बनाया है, ये भी बड़ा कैंडल है और ये भी बड़ा कैंडल है, लेकिन कहीं ना कहीं ये 360 का लेवल जो है, 320 का लेवल है, यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से ये वापस आ रहा है। तो जब ये जब ये नीचे गिरा था तो इसका 50% ऊपर गया है, ठीक है। तो इन द सेम वे जब ये ऊपर गया है, ऊपर से नीचे आ रहा है, तो हो सकता है यहाँ से 38% या फिर 50% ये फॉल हो, उसके बाद यहाँ पे एक रेंज बना के फिर से ऊपर की ओर निकले, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग फीबो लगा देंगे, चलिए यहाँ पे फीबो लगा के हम चेक करते हैं, तो हम लोगों को पता चलेगा ये जो है अभी, ठीक है, अपना 50% का लेवल ब्रेक कर चुका है और ये जो 0.618 का लेवल होता है इसके आसपास आ रहा है, जो कि 257 के आसपास है। तो हम लोग 260 का एक राउंड लेवल यहाँ पे इसको लेके चलेंगे। अभी हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग को क्या नज़र आएगा कि कहीं ना कहीं यहाँ पे ये वाला जो जोन है 261 से लेके पूरा का पूरा ये जोन हम लोग यहाँ पे रखेंगे, ये बायर जोन है 256 का। बायर जोन इसलिए है क्योंकि ये जो जर्नी थी यहाँ पे आके रुकने के बाद ये जो ऊपर से जब नीचे की ओर आया था तो ये जो जर्नी स्टार्ट हुई है पूरे एक्युमुलेशन का, ये 260 के 255 के आसपास हुई है, ये 5 रुपए के बीच में हुई है। तो जब भी कोई भी शेयर फर्स्ट टाइम अपने उस जोन में आता है तो यहाँ पे एक अच्छा पुल बैक मिलता है, ठीक है। और ये जो पुल बैक होगा जनरली वहाँ तक जाता है जो कि ये जो लास्ट जो ये लेवल है ब्रेक करके आया होता है। तो यहाँ पे लास्ट लेवल जो इसने ब्रेक किया है वो 280 का है। तो अगर यहाँ से पुल बैक मिलता है तो 280 के आसपास ये जाने की कोशिश करेगा एंड उसके बाद फिर से एक सेलिंग प्रेशर इसको देखने को मिलेगा। अगर ये सेलिंग प्रेशर ये झेल के ऊपर की ओर निकलता है, डब्लू टाइप पैटर्न यहाँ पे बनाता है, तो फिर हो सकता है ये इसी जोन में ऊपर की ओर जाए और आने वाले समय में फिर से 310 और 300 का लेवल हम लोग को दिखाए, ठीक है। फिर ये इन लेवल्स को रिस्पेक्ट करेगा और ऊपर की ओर निकलने की कोशिश कर सकता है।
लेकिन अगर ये यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, यहाँ आने के बाद यहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड करने के बाद ये 256 के लेवल को ब्रेक करता है तो ये और नीचे आएगा, और जब ये और नीचे आएगा तो इसका नेक्स्ट जो लेवल होगा वो होगा 240 का। याद रखेंगे 240 का जो लेवल होगा फिर से अगेन एक बहुत ही अच्छा बायर जोन बन सकता है, क्योंकि इन लेवल्स को ये जो स्टार्टिंग का लेवल था जहां से इसने ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर की ओर निकला था, तो ये जो 240 का लेवल होगा ये अगेन एक इसका हॉल्ट स्टेशन हो सकता है। हॉल्ट स्टेशन का मतलब जब भी कोई शेयर ऊपर जाता है तो इस तरीके से हॉल्ट करता है, ऊपर से नीचे गिरता है तो इस तरीके से हॉल्ट करता है। तो अभी यहाँ पे 260 से लेके 262 से लेके 256 के बीच का ये जो लेवल है एक तरीके का हॉल्ट बनने वाला है, ठीक है। आज के दिन ही हम लोग को यहाँ पे अच्छा खासा एक पुल बैक देखने को मिला है, लेकिन अगर हम लोग इसको वन आवर टाइम फ्रेम पे एक बार देखें, वन आवर टाइम फ्रेम पे हम लोग इसको देखेंगे तो कहीं ना कहीं हम लोगों को यहाँ पे देखेंगे ये जो हाई है, ठीक है, सारे हाई यहाँ पे डिटेक्ट हैं, हाई एक भी यहाँ पे एक बार भी ब्रेक नहीं हो पाया है, और अभी लेटेस्ट हाई जो लगा है वो 276 के आसपास लगा है। तो अगर यहाँ पे वन आवर टाइम फ्रेम पे ये हाई डिटेक्ट, अ, यहाँ पे ब्रेक होता है, मतलब जो ये लोअर लो और लोअर हाई का फॉर्मेशन स्टार्ट था वो चेंज हो जाएगा, यहाँ पे पोलैरिटी चेंज हो जाएगी और हायर हाई हायर लो बनने लगेगा। मतलब कहीं ना कहीं ये शॉर्ट टर्म के लिए अप ट्रेंड में शिफ्ट हो जाएगा। और अगर ये अप ट्रेंड में शिफ्ट होता है दोस्तों तो 284 से लेके, ठीक है, ये 288 के बीच तक आ सकता है, और उसके बाद फिर से ये यहाँ से नीचे की ओर जाएगा, हो सकता है ज़्यादा नीचे जाए, और उसके बाद ये डिसाइड करेगा एक जोन बना के किस ओर इसको जाना है, क्योंकि इतनी गिरावट के बाद थोड़ा सा यहाँ पे पुल बैक ये यहाँ पे पॉसिबल है किसी भी शेयर के लिए, क्योंकि ये 262, 256 के आसपास है, अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के आसपास है, तो यही जोन है जहाँ पे ये सपोर्ट लेना चाहिए, ठीक है। तो अगर यहाँ से यू टर्न लेता है, ठीक है, आप सभी को पता है वेदांता एक अच्छी कंपनी है, अगर आप इसकी पहले फंडामेंटल एनालिसिस कर लीजिए, आपको ये सही लगे तो कुछ क्वांटिटी हम लोग को 260 के आसपास बाई कर लेना चाहिए। मैं ये नहीं बोलता ये यहाँ से इस तरीके से ऊपर की ओर निकल जाएगा, लेकिन अगर हमने आ, प्लान बना रखा है यहाँ पे 100 क्वांटिटी में पोजीशन बनाने के लिए, तो एटलीस्ट हम लोग यहाँ पे 10-15 क्वांटिटी बाई करके रख सकते हैं। ऐसा क्यों, क्या पता हम लोगों को पता नहीं है कि ये डब्ल्यू टाइप पैटर्न बनाएगा फिर वापस आएगा कि नहीं आएगा, तो एटलीस्ट हमारे पास कुछ क्वांटिटी रहेगा तो हम लोग को उतना ज़्यादा फील नहीं होगा। अगर क्योंकि हमने पोजीशन ही नहीं बनाई, ये ऊपर चला गया, ठीक है, तो हम लोगों को बहुत फील हुआ कि हमें पोजीशन नहीं बनाया और हमें पहले से ही पता था ये अच्छी कंपनी है। तो एटलीस्ट 10 क्वांटिटी में हमारे पास शेयर रहेगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा, ताकि जब भी नीचे जाए तो नीचे वाले लेवल पे हम इसको और एक्यूमुलेट कर सके, जैसे कि जो कि 256 का लेवल है या फिर जैसा 240 का लेवल मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ऐसे हम लोग 10 10 10 क्वांटिटी करके अगर यहाँ पे एक्यूमुलेशन करेंगे तो एक अच्छी क्वांटिटी बन जाएगी जिसका प्राइस हमारे लिए लो प्राइस रहेगा। तो पहला इसका हॉल्ट पॉइंट ये हो सकता है 250, अ, 260 के आसपास, दूसरा हॉल्ट पॉइंट इसका बनेगा 240 के आसपास का। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हुई तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। Thank you for watching this video.